तो दोस्तों जब भी कभी वीवो का कोई स्मार्टफोन लॉन्च होता है ना तो मैं काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज हो जाता हूँ इन स्मार्टफोन को देखकर। कारण यह है कि इन स्मार्टफोन में हमेशा हम लोगों को कुछ ना कुछ नया देखने के लिए मिलता है और यही रीजन है जिसकी वजह से वीवो अब तक अपने मोबाइल फ़ोन को लेकर हमेशा चर्चा में बना रहता है। वीवो के काफ़ी सारे स्मार्टफोन जो है हम लोगों को देखने के लिए मिलेंगे फ्यूचर में, जो कि काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग क्वालिटी के साथ एंड काफ़ी सारे अमेजिंग फीचर्स के साथ हम लोगों को देखने के लिए मिलेंगे। इनमें से एक स्मार्टफोन है वीवो की तरफ से आने वाला Vivo X200 Pro। सबसे पहले आप लोग इस स्मार्टफोन का लुक देखो। सो लुक वाइज मुझे मोबाइल फोन काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है एंड देखकर ही लग रहा है कि मोबाइल फोन एकदम प्रीमियम क्वालिटी का है, डिसेंट सा लुक हम लोगों को देखने के लिए मिल जाता है। मतलब अगर आप लोगों के हाथ में ये मोबाइल फोन आ गया कसम से मजा आ जाएगा। एंड अगर हम लोग इसका बैक पैनल देखें जहां पर हम लोगों को बड़ा सा कैमरा देखने के लिए मिल जाता है, जो कि काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग लग रहा है दिखने में, क्योंकि यहाँ पर हम लोगों को वीवो का जो कैमरा है देखने के लिए मिलेगा इस स्मार्टफोन में, वो काफी ज्यादा स्पेशल है। एंड इस कैमरे के बारे में मैं आप लोगों को बताऊंगा। सबसे पहले आप लोग मोबाइल फोन का जो है यहाँ पर फ्रंट लुक भी देख लीजिए, जहां पर हम लोगों को हल्की सी कर्व डिस्प्ले देखने के लिए मिल जाते हैं। मोबाइल फोन का जो लुक है वो मुझे पर्सनली काफी ज्यादा बढ़िया लग रहा है, काफी ज्यादा अमेजिंग क्वालिटी लग रही है मोबाइल फोन की। अगर हम यहाँ पर बात करें इसके कैमरे के बारे में, तो यहाँ पर हम लोगों को रियर कैमरा सेटअप मिल जाता है, 50 मेगापिक्सल प्लस 50 मेगापिक्सल प्लस 200 मेगापिक्सल का टेलीफोटो कैमरा। एंड जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले बोला था कि यहाँ पर हम लोगों को कैमरा काफी ज्यादा अमेजिंग देखने के लिए मिलेगा। सो डेफिनेटली यहाँ पर आप लोगों को 200 मेगापिक्सल का टेलीफोटो कैमरा देखने के लिए मिल जाता है, जो कि काफी ज्यादा हाईली जो यहाँ पर आप लोगों की फोटो की क्वालिटी है वो काफी ज्यादा बढ़ा देगा। सो ये चीज मुझे काफी ज्यादा बढ़िया लगी। अगर हम यहाँ पर बात करें इसके फ्रंट कैमरे के बारे में, तो 32 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा हम लोगों को देखने के लिए मिल जाता है, जो कि काफी ज्यादा अमेजिंग है। इसकी क्वालिटी भी काफी ज्यादा अमेजिंग है। एंड इसी के साथ आप लोगों को बैटरी काफी ज्यादा बढ़िया मिल जाती है छह हजार एम एच की। एंड इसी के साथ हम लोगों को 90 वाट का फ्लैश चार्जिंग भी देखने के लिए मिल जाता है, यानी कि 90 वाट का फास्ट चार्जिंग जो कि टाइप सी के साथ आता है। सो डेफिनेटली ये चीज भी काफी ज्यादा बढ़िया है। बारह जीबी रैम प्लस दो सौ छप्पन जीबी का इंटरनल स्टोरेज आप लोगों को देखने के लिए मिल जाता है। अब मैं यहाँ पर बात करने वाला हूँ प्रोसेसर के बारे में। सो डेफिनेटली अगर हम बात करें यहाँ पर इसके परफॉर्मेंस यानी कि प्रोसेसर के बारे में, मीडियाटेक डायमेंसिटी का 9400 प्रोसेसर देखने के लिए मिल जाता है, जो कि 3 नैनोमीटर के ऊपर बेस है। यानी कि आप लोग ये मानकर चलो कि इसका प्रोसेसर काफी ज्यादा फास्ट है एंड आप लोगों के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन साबित होने वाला है। मैं इस स्मार्टफोन के बारे में और कुछ ज़्यादा बोलूँ उससे पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहूँगा कि यार ये स्मार्टफोन मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है। एंड अगर मुझे कोई स्मार्टफोन परचेज करना होता ना तो मैं शायद इसी स्मार्टफोन को परचेज करता, क्योंकि यहाँ पर मुझे हर एक चीज़ काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग और काफ़ी ज़्यादा बढ़िया देखने के लिए मिल रही है। एंड यही रीजन है जिसकी वजह से जो है मैं वीवो के स्मार्टफोन को भी काफ़ी ज़्यादा बेटर समझता हूँ एंड काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगते हैं मुझे वीवो के स्मार्टफोन। बाकी अगर आप लोगों को भी स्मार्टफोन पसंद आए तो आप लोग इस स्मार्टफोन का इंतजार कर सकते हो। ये स्मार्टफोन जो है 5 नवंबर को लॉन्च होने वाला था, पता नहीं ये लॉन्च होगा या नहीं होगा, लेकिन हाँ ये काफ़ी जल्दी लॉन्च होने वाला है। एंड इसी के साथ इसकी जो प्राइस है वो आप लोगों को इसके वेरिएंट के हिसाब से देखने के लिए मिल जाएगी। फिलहाल जो इसकी प्राइस है वो तकरीबन शायद आप लोगों को जो है चालीस पचास हज़ार के आसपास देखने के लिए मिले। अगर आप लोग खरीदना चाहते हो तो लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।